Namaskar doston, Divya Gharelu Upchar channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस sarson ki Khali से होने वाले फायदों के बारे में। लेकिन दोस्तों आप वीडियो को ध्यानपूर्वक लास्ट तक जरूर देखते रहिए और वीडियो पसंद आए तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं डेली नई नई जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों आप जो यह सरसों की खली देख रहे हैं, यह सरसों की पेराई करके निकाला जाता है, जिसे हम सभी खली बोलते हैं तथा इसे बहुत जगहों पर खरी भी बोला जाता है। दोस्तों इस खली को कई तरह से कई कामों में प्रयोग किया जाता है, जैसे कि गाय भैंस को खिलाने के रूप में, खेतों में अधिक पैदावार बढ़ाने के रूप में, बालों को काला व खूबसूरत बनाने के रूप में इत्यादि। क्योंकि इस सरसों की खली में अत्यधिक मात्रा में nitrogen, phosphorus, potassium, zinc, boron आदि पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हम सभी के लिए काफ़ी लाभदायक हैं। दोस्तों अगर आपके बाल कम उम्र में सफ़ेद हो रहे हों या आपके बाल ज़्यादा मात्रा में टूट रहे हों, झड़ रहे हों या फिर गंजेपन की समस्या आ गई है या आपके बालों की रंगत चली गई है, तो आप इस सरसों की खली को पानी में भिगोकर अपने बालों पर डेली लगाते हैं तो आपके बालों में होने वाली सारी समस्याएं बिल्कुल रूप से दूर हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपके बालों में डैंड्रफ की समस्या है या आपके बालों में रुखरापन की समस्या आ गई है तो इस खली को लेकर थोड़ा पानी में भिगोकर शुद्ध sarson tel इसमें मिलाकर बालों पर सुबह शाम लगाने से डैंड्रफ तथा रुखरापन की समस्या बिल्कुल रूप से दूर हो जाती है और बाल बिल्कुल चमकते दमकते दिखाई देते हैं। इसके अलावा जिन पशुओं में दूध नहीं होता है तो आप इस खली को पानी में भिगोकर और इसमें गेहूं का चोकर मिलाकर सुबह शाम खिलाते हैं तो आपके पशु ज़्यादा मात्रा में दूध देने लगेंगे और आपके पशु हमेशा स्वस्थ भी रहेंगे। तो दोस्तों ये थे सरसों के खली के कुछ महत्वपूर्ण फायदे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए ओके, बाय बाय।